पर देश की नज़र थी, चुनाव खत्म हो गया, अब नतीजों पर नज़र है। नतीजे 10 तारीख को आएंगे, लेकिन टीवी में एग्जिट पोल दिखाया जा रहा है कि RJD की सरकार बन रही है। लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि RJD कैसे लोगों से बनी है, किन लोगों ने मेहनत किया है और पार्टी के लिए लगातार देश भर में जिस तरह से बातें हो रही थी कि लालू यादव के जाने के बाद ख़त्म हो जाएगा, लेकिन RJD के जो कार्यकर्ता हैं वो लगातार एकजुट रहें और उसी का नतीजा दिख रहा है कि हो सकता है कि आपको 10 तारीख को चौंकाने वाले नतीजे सामने आए। मेरे साथ ऐसे ही एक कार्यकर्ता है फुजैल अहमद अंसारी, ये संस्थापक सदस्यों में से हैं, दरभंगा जिला के राष्ट्र उपाध्यक्ष भी हैं RJD के और पार्षद भी हैं। क्या लग रहा है, उम्मीद थी आप लोगों की इस तरह की जीत मिलेगी? और दरभंगा से के आसपास बताएं तो कितनी सीटें?
सबसे पहले मैं तो आपका चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमारे जैसे कार्यकर्ताओं को नेशनल न्यूज़ पर लाने का जो है आपने मौका दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत बधाई। दूसरी बात ये कि आज से कुछ दिन पहले भी हमने आपके चैनल पर हम बताए थे election से पूर्व कि 150 लगभग 150 सीट आएगी, और हमने ये भी आपको कहा था कि शंभू जी वो दिन दूर नहीं, अगर आप दिल्ली में रहिएगा तो मोबाइल से ही बात करेंगे और रिज़ल्ट पर चर्चा करेंगे। लेकिन चुनाव बाद फिर पुनः आपसे हमारी मुलाकात हुई है, इसलिए मैं आज चुनाव ख़त्म होने के बाद ये बता सकता हूँ कि वो पिछला जो हमारा बयान था चुनाव से पूर्व 150 से ऊपर, वही आज भी हमारा फाइनल है रिज़ल्ट। 60 हो सकता है, 65 हो सकता है, 70, उसकी कोई ये नहीं है, लेकिन 50 से कम नहीं होगी, इस बात की गारंटी है।
पूर्वा अगर सीमांचल की बात करें, मिथिलांचल की बात करें तो मिथिलांचल में कितनी सीटें पार्टी को दिख रही है और दरभंगा जिले में क्या उम्मीद है?
दरभंगा सीट में हमको लगता है कि 8 सीट तो अभी तक कंफर्म है, 2 में नहीं कहा जा सकता है, लेकिन वो भी जीतेंगे। जब रिज़ल्ट ही जो है चौंकाने वाली हो रही है तो 8 तो हमारा कंफर्म समझिए, और 1-2 सीट जो कंटेस्ट में है वो कंटेस्ट भी हमको लगता है या इधर उधर, लेकिन 8 में हम गारंटी आपको बता सकते हैं कि 8 हम जीते।
तो फुजैल अहमद साहब, आप RJD के संस्थापक सदस्यों में हैं, 1990 में आपकी पार्टी बनी थी, तब से आप पार्षद भी रहे 4 बार, तो किस तरह के रिश्ते रहे लालू यादव से और अब tejashwi yadav से, और आगे क्या उम्मीद रखते हैं कि अब सरकार बन रही है तो किस तरह की जिम्मेदारी मिल सकती है आप लोगों को?
देखिए, आपने शंभू जी ये सवाल जो किया है इसके लिए हम ख़ास के धन्यवाद देते हैं, क्योंकि हमारी बात राष्ट्रीय अध्यक्ष या फलां जगह नहीं पहुँचते, हो सकता है इतने दिनों से नहीं पहुँची और आपके माध्यम से ज़रूर पहुँचेगी। हमारा लालू यादव माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री लालू प्रसाद यादव जी भी व्यक्तिगत हमारी मुलाकात है, व्यक्तिगत हमको जानते हैं, और माननीय tejashwi yadav जी व्यक्तिगत हमको जानते हैं और व्यक्तिगत हमारी मुलाकात भी है। लेकिन इसके बावजूद आज तक कोई पद नहीं मिला। कमेटी सब में पद मिला, पार्षद अपने बल पर बने और कमेटी सब में जो है जब मौका मिला तो हम ये हुए।
तो अभी तो है ना जिला उपाध्यक्ष,
जी अभी जिला पार्टी के तो जिला उपाध्यक्ष ही हैं, लेकिन कोई भी पार्टी ये सरकार में हमको बड़ी जिम्मेदारी आज तक नहीं मिली। ना हम आज तक एमएलए बने, ना एमएलसी बने, ना हम कहीं चेयरमैन बने। और हमारे समय के, हमको लगता है हमारे समय के 50 आदमी एडजस्ट हो गए और एकाक दो आदमी जो बचे होंगे उसी बदकिस्मत में समझिए एक मैं भी हूँ कि जो आज तक मैं कोई बड़ा पद सरकारी पद पर नहीं जा सका। लेकिन आज जब सरकार tejashwi yadav की तेज़ रफ्तार सरकार बन रही है तो इसमें आने वाले दिन में हमको लगता है 2-3 महीना के अंदर माननीय tejashwi yadav जी से, माननीय राष्ट्रीय लालू प्रसाद यादव जी से और हमारे बड़े भाई जो अभी सिक्योरिटी से चुनाव जीतने वाले हैं, अभी तो रिजल्ट नहीं हुआ, अब्दुल बारी सिद्दीकी साहब, जिनके कदम में कदम हम मिला के चल रहे हैं, उन सबों से उम्मीद है कि इस दफ़े बड़ी जिम्मेदारी हमको देंगे। ये हमको पूरी पूरी उम्मीद है।
क्या देखते हैं? 15 साल से आपकी पार्टी सत्ता में नहीं थी, इस बार tejashwi yadav को लेकर क्या लग रहा है कि एक नया चेहरा है, किस तरह की उम्मीदें हैं आप लोगों को कि पार्टी के कार्यकर्ता के तौर पर किस तरह की उम्मीदें हैं?
देखिए, हम लोग को उम्मीद क्या कि हम लोग तो कार्यकर्ता की हैसियत से तो उम्मीद है ही, लेकिन पूरे Bihar के आम आवाम की भी उम्मीद tejashwi yadav जी से है। यही कारण है कि बदलाव का जो माहौल पूरे Bihar में हुआ है, बेरोज़गारों को जो है रोज़गार इस 5 वर्ष से ये सरकार में बनेगी, और किसानों का जो मसला है या किसानों का जो बिल पास हुआ है जो किसान हित में नहीं है, उस पर भी जो है माने हमारी सरकार ध्यान देगी। प्लस कल कारखाने जो Bihar में बंद पड़े हैं बहुत दिनों से और जिससे मजदूर बाहर पलायन कर रहे हैं, उन सबों पर भी हमारी सरकार की फोकस होगी। और मुझे लगता है कि बड़े पैमाने पर इस, हम नहीं कह सकते हैं कि इस 5% में पूरे Bihar का जो मामला हल कर दिया जाएगा, सारा मसला हल हो जाएगा, लेकिन हाँ 70-75% माने इस Bihar का समस्या का निदान हमारे माननीय tejashwi yadav जी जरूर करेंगे।
तो देखिए, इनका मेंबरशिप है और ये पेपर इन्होंने रखा हुआ है। 1000 रुपये का इन्होंने कूपन कटा के मेंबरशिप ली थी और ये 7/1/90 की पर्ची है। ऐसे ही कार्यकर्ताओं से कोई पार्टी बनती है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि जो सपा हो, बसपा हो, RJD हो, ये कैडर बेस्ड पार्टी है। और 4 बार से आप पार्षद हैं, तो पार्षद का चुनाव जितना भी मामूली बात नहीं है, बड़ी बात होती है, और वो भी दरभंगा जैसे शहर में। तो क्या एजेंडा रहता है आपका और किस तरह का काम आपने किया और आगे क्या लक्ष्य रखा है?
देखिए, हमारा मेन जो ये है कि मैं आम आवाम और नीचे तबके उनसे जुड़ा रहता हूँ और उनसे जुड़ के काम करता हूँ।
जी
मैं 4 बार से तो हूँ ही, और अल्लाह ने चाहा तो हम समझिए पूरी ज़िंदगी ये पद तो हमारी रहेगी ही। जिस तरह से हमारा लोगों के साथ संबंध, जिस तरह लोगों के साथ काम, चाहे रात में हो दिन में हो, वार्ड की जनता जब हमको खोजती है हम उस वक्त अवेलेबल बनते हैं। तो इससे ज़्यादा लोगों को क्या माने आवश्यकता पड़ेगी। इसलिए इस पद के लिए पार्षद पद ठीक है, डिफ़िकल्ट है, लोकल चुनाव है, घर घर का है, लेकिन इस पद से हम हमेशा के लिए संतुष्ट हैं कि हमारे कार्य, जब हमारे कार्य के शैली में अगर चेंजिंग आएगी तब हमको जनता उखाड़ के फेंक देगी, अन्यथा हम यहाँ पार्षद बने रहेंगे।
देखिए, फुजैल अहमद जैसे ही लोगों की वजह से पार्टी RJD जो है आज मजबूत पार्टी के रूप में उभरी है। लालू यादव का एक छाप रहा है, उनके कार्यकर्ता उनसे जुड़ाव है और खासकर माइनॉरिटी की बात कर अल्पसंख्यक समाज लगातार लालू यादव के साथ है। अब वो उनकी पार्टी में भागीदारी हो ये तो RJD को तय करना है, लेकिन एक बात तो तय है कि Bihar में दलित, पिछड़ा, माइनॉरिटी, अल्पसंख्यक, आदिवासी और जो ये पिछड़े समाज के लोग हैं उन्होंने जमकर इस बार RJD को वोट दिया है और इसी वजह से RJD आज सत्ता में आती हुई दिख रही है। कैमरामैन तारा दत्त के साथ शंभू कुमार सिंह, नेशनल दस्तक, दरभंगा, Bihar.
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं।